दोस्तो आज इस वीडियो के द्वारा मैं आपको एक ऐसी प्रात्ना के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ जिसे अगर आप अपनी जीवन में इस्तमाल करते हैं तो कुछी समय में आपकी पैसे से जुड़ी सारी समस्यां दूर हो सकती हैं और आपको वह जीवन दे सकती हैं जिसके आप हगदार हैं मैं आकाश श्रमा आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं अपने इस चैनल ब्लैस सुत्रा पर अगर आप पहली बार में चैनल पर आएं तो प्लीज सब्सकार करने चाहूंगा कि वास्तों में आप बहुत भाग शाली हैं क्योंकि आप पुद्विश्वास की तक्नीक से अपने जीवन में ऐसी मिध्धन और दोलत पाईए और वही तक्नीक मैं आपको आगे बताने जा रहा हूं दोस्तों यह बात सब 1972 की एक लेडी जिनका नाम कौनी मैंडेज था कौनी मैंडेज ने पैसा धन दोलत और इंसान के वहवार पर काफी रिसर्च किया था उनका मानना था कि दुनिया के हर एक व्यक्ति को संपन जीवन जीने का दिकार है और हर व्यक्ति को उसकी पसंद का जीवन मिलना ही चाहिए वेन जिलमें एक बहुत बड़ी कॉनफरेंस हुई जिसका नाम था पावार ओफ क्रियेटिंग वेल्थ इ कि इस कॉन्फरेंस में काफी लोग मेरी बात से खुश नहीं है लेकिन कॉन्फरेंस में अपने ध्यरिये को बनाये रखा क्योंकि उन्हें अपने केविर सर्च पर पूरा बरोसा था इसलिए उन्होंने तैय कि वह आज साबित करके रहेगी कि मेरी सारी थियोरी बिल्कुल स समय में वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसके आज तक आपने बस सपने देखे हैं कॉनी मेंडेज बड़े विश्वास के साथ उठी और भीड की तरफ गई और बोली मैं आपकी आखों के सामने अपनी बातों को साबित करूँगी ये बाते सुनकर हर किसी की सांसे अटक उस लेडी के चेरे पर साफ साफ उसकी प्रिशानी दिखाय दे रही थी कॉनी मेंडेज ने महिला से पूछा क्या आप वास्ता में धन और दोलत पाना चाहती हैं महिला बोली हाँ मैं इस समय पैसों के लिए बहुत ज़्यादा प्रिशान हूँ मैं रात दिन काम करती हूं लेकिन मुझे मेंडे जरूरत के लाइग भी पैसे नहीं मिल पाते मैं बहुत सारा पैसा कमाना चाहती हूं जिससे मेरी और मेरे बच्चों की जिंदगी अच्छे दरह से व्यतीत हो सके कॉनी मैंडेज ने महिला से पूछा क्या आप इतने श्वर पर विश्वास करती हैं म वो महिला कॉनी की एक वफदार फोलोवर्स थी लेकिन उसे उततर देने में जिचक मैसुस हो रही थी वास्तर मेंगोंसे कॉनी की बातों पर विश्वास करना मुश्किल हो रहा था वो महिला बोली मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपको क्या उत्तर दूँ लेकिन मैं ये जानती हुगी मेरा ईश्वर मेरे साथ है कौनी मेंडरी सकुल majorita है तुम चिंता मत करो मेरे पास तुम हारी समस्याव का समध हान है मैं तुम हारी सारी चिंताओं को दूर करने का अब तुमें रास्ता बताऊंगी और बस मैं इतना चाहती हूँ क्योंकि जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगी अपूसे परति बद्ता के साथ इमान दारी के साथ निभाएंगी। उसमहिला विना किसी さहाट के कहा कि ऌहसं के आप के निदेशों का पालन करनी का वादा करती हूं। कौनी ने जो भी कहा उस महिला ने उसे परती बदता के साथ करने की परतिग्या ली। कौनी ने उस महिला को समझाया ये प्रात्ना करना पहले तो आपको ये अजीब लग सकता है क्योंकि आपने इसे पूरी तरह से अपनाया नहीं है। लेकिन चैसे जैसे दिन बितेंगे आपको इसकी वास्तिकता महसुस होगी। कॉरी मेंडर्स बोली अब ध्यान से सुने। मैं तुम्हें तीन शक्तिशाली से धानतों को बताने जा रही हूं। जिन में से परतेक आपके समरिद्धी के मार खोलने करी शक्ति रखता है। पहले इस विचार को सिवकार करें कि सब कुछ इश्वरिय सोस से आता है। अब समय आ गया है कि आप अपने दिमाग को खुद के लगाए परती बंदों से मुख करें। आप ये पहचाने की समरिद्धी और सफलता के रास्ते की कोई सिवा नहीं है। क्योंकि वे भगवान के हैं। बहुत से लोग यह नहीं समझते की हर जरूरत को पूरा करने के लिए पहले सी संसादन मौजूद है। आप औरती और मांग दोनों आपस में गहराई से जुड़े हुए है। दूसरे अपने आपको भगवान के इरादों की महानता के लिए खोलें। समझें कि वे उससे कम कुछ नहीं देता जिसकी आपको वास्तों में चुरूरत है। और जब भी आप किसी चीज़ के लिए तरस्ते हैं तो वे उससे कम नहीं देता है। यह जानने की यह बिल्कुल सही समय पर रुत्पन होता है। इश्वर आश्चरिय आपके जीवन में परकट होने के लिए सही समय की परतिक्षा कर रहा है। अकसर लोग पूर्णेता की अपनी यात्रा में लड़ खड़ा जाते हैं क्योंकि उनमें द्रट संकलब की कमी होती है। इसलिए चिंतित विचारों को छोड़ दें और जब आप इस मानसिक्ता को समझ के साथ छोड़ देते हैं तो चीजों के पराकर्तिक परवाह के परतिस समर्पन कर दें। हमें जो चाहिए वे आराम से मांगें क्योंकि यह हमारे लिए पहले सी उपलब्ध है। हमारे पास दावा करने के लिए शक्तिशाली तरीका है खासकर जब पैसे की बात आती है तो जब हमारे विचार शांती पूर्ण होते हैं और विवस्तित होते हैं तो हमारी बहुतिक वास्त्विक्ता उसी सद्भाव को दर्शाती है। मुझे आपके साथ एक और महत्पून नियम शेयर करना है। मैं अक्सर लोगों को अगले हफते, अगले महीने या अगले साल के भविश्य के खर्चों के बारे में चिंता करते हुए सुनती है। मैं सोचते हैं कि पैसा कहां से आएगा। याद रखें कि भगवान एक शास्वत वरत्मान में रहते हैं जहां आतीत और भविश्य की कोई शक्ती नहीं है। आपको कभी भी साधन के बिना एक दिन का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। अपनी आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए से सम्वे आजमाएं और इन शिक्षाओं को अपनाएं उन्हें वेवार में लाएं। अब उस सम्रिद्द्र का दावा करें जो वास्तिक रूप से आपकी है क्योंकि आपका जीवन पहले से ही सुन्दर है। और कुछ समय बाद आपको पता चल जाएगा कि आप एक निर्नायक मोड पर पहुँच गए हैं। यहां तक कि एक समय ऐसा आएगा कि आपकी उमीद पुरी होगी तो आपकी आँखों में आसु भी आ सकते हैं। क् एक महिने बाद वह सब कुछ साबित करने का शेंट भी आ गया था जो कौनी मेंडोज ने सबसे प्रॉमिस किया था। कौन्फरेंस में वह लेड़ी सबसे आगे खड़ी थी। कौनी मेंडोज ने उसका गरम जोशी के साथ स्वागत किया। और महिला भी अपने आपको रोक कौनी का मैं बहुत भूँत धन्यवाद और शुक्रिया करती हूं पौनी ने उस महिला को कहा कि अब तुम सब को बताओ कि तुमने कराता को कैसे किया। महिला नेॉस सुकता के साथ सब कुछ बताना शुर् किया। महिला बोली ऐमस्रूरी को डेरी मांदारी से अभ्यास मैं अमीर हूँ मेरे पास सब कुछ है सम्पंता सम्रिद्धी पर जुरता ने मेरे मन को भर दिया था और एक दिन जब अपने बेटे के साथ मार्किट में थी मेरी नजर एक लोट्री की दुकान पर पड़ी पता नहीं कैसे मेरे मन मुझसे कहा कि एक टिकट ले लूँ और मैंने एक 10 लाग डॉलर की फ्राइस का एक लोट्री का टिकट खरीद लिया और कुछ दिन बार टिकट का रिजल्ट आने वाला था हाला कि मैं उस टिकट के रिजल्ट के बारे में भोल चुकी थी लेकिन मेरे बेटे को याद था और र दस लाग डॉलर का एक भवे प्रुसकार जीता था सबसे है विश्व इसने बात यह थी कि मुझ पर खर्चों का बोस्त था लेकिन अब है चमतकार एक रोप से दूर हो गया था कुछी समय में यह कहानी अकबारों में फैल गई कि कैसे महिलाने केवल एक महिने में 10 लाग ड जा रहा हूं इसे नोट कर लें और अपने जीवन में इसका उप्योब करके अपने जीवन को संपन सम्रिद और खुशाल बनाए वह प्रात्ना है मैं हूं मेरे भीतर और मेरे चार और धन के स्रोथ है मेरा धन दोलत संपनता और पच्चुता के साथ विश्वास का संबंध ह और मैं इसी विश्वास की लहरों में बह रहा हूं मैं इस सम्रत संपन दुनिया से जुड़ा हूँ और उसका एक महत्पूर्ण अंग हूँ इसलिए मैं करतेग्यता पूर्वक उस अपारधन को स्विकार करता हूँ जिसका मैं पच्चुर मात्र में आनन्द ले रहा हूँ विश्वास करें कि भगवान हमें आश्रिवाद देना चाहते हैं और धैरिये पूर्वक पर तिक्षा कर रहे हैं यहां तक साथ देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद थैंक्यू बैस